सर्वे रिपोर्ट से समाधान की राह पर 355 वर्ष पुराना विवाद अदालत में 33 साल से चल रही है मुकदमेबाजी। भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण एएसआई की सर्वे रिपोर्ट से ज्ञानवापी का 355 वर्षों से चल रहा विवाद खत्म हो सकता है। ये विवाद सोलह से चल रहा है। तैंतीस वर्षों से मामला अदालत के विचाराधीन है। ये रिपोर्ट बृहस्पतिवार को पक्षकारों को मिलने की संभावना है, फिर आगे की कानूनी लड़ाई तय होगी। हालाँकि सर्वे रिपोर्ट से समाधान की राह आसान हो जाएगी। सर्वे को आधार बनाकर पक्षकार दावा करेंगे और अदालत के समक्ष साक्ष्य प्रस्तुत करेंगे। साक्ष्यों के आधार पर ही अदालत अंतिम आदेश पर पारित होगी। एएसआई के सूत्रों के मुताबिक ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार जीपीआर तकनीक से जो साक्ष्य जुटाए गए हैं, वह वैज्ञानिक आधार पर महत्वपूर्ण साबित होंगे। एएसआई के विशेषज्ञों की टीम ने जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर और नवंबर 2023 तक ज्ञानवापी परिसर में सर्वे का काम किया है। सील वजू खाने को छोड़कर परिसर के कोने कोने से साक्ष्य जुटाए गए हैं। मिट्टी की जांच की गई, दीवारों पर बने प्रतीक चिन्ह की फोटो, वीडियोग्राफी कराई गई। ये भी देखा गया कि प्रतीक चिन्ह किस सदी में बने हैं। ज्ञानवापी के तहखानों से तमाम साक्ष्य मिले हैं जो ऐतिहासिक, सांस्कृतिक और धार्मिक विरासत को बयां कर रहे हैं। इलाहाबाद हाईकोर्ट पहले ही कह चुका है कि ज्ञानवापी के मामले में पूजा स्थल अधिनियम लागू नहीं होता है, इसलिए साक्ष्यों के आधार पर आदेश देने में अदालत को कोई दिक्कत नहीं आएगी। औरंगजेब ने ध्वस्त कराया था मंदिर। हिंदू पक्ष के अधिवक्ता सुधीर त्रिपाठी का दावा है कि मुगल शासक औरंगजेब ने सोलह में ज्ञानवापी मंदिर को ध्वस्त कराया था। मंदिर के ऊपरी हिस्से को मस्जिद का रूप दिया था। इसके लिए तीन गुम्बद बनाए थे। मुख्य गुम्बद के नीचे एक और शिवलिंग है। वहाँ धप धप की आवाज आती है। सील वजू खाने में शिवलिंग मिला है। सर्वे रिपोर्ट से सच सामने आ जाएगा। कानूनी लड़ाई लड़ेंगे, माहौल बिगड़ने का डर। अंजुमन इंतजामिया मसाजिद कमेटी के संयुक्त सचिव एस एम यासीन का दावा है कि ज्ञानवापी अकबर के कार्यकाल से पहले की बनी है। इसके साक्ष्य भी हैं। औरंगजेब का शासन बाद में आया था। वजू खाने में फव्वारा लगा है। सर्वे रिपोर्ट की प्रति के लिए बृहस्पतिवार को प्रार्थना पत्र देंगे। हम चाहते हैं कि सर्वे रिपोर्ट सार्वजनिक ना की जाए। दूसरा पक्ष इसका गलत इस्तेमाल करेगा, तथ्यों को तोड़ मरोड़ कर पेश करेगा, इससे माहौल खराब होगा। अब आदेश आ गया है तो नकल प्राप्त करके आगे की कानूनी लड़ाई लड़ी जाएगी।